स्वागत है आप सभी का हमाई यूटूब चैनल हिंदी ज्यान पर एक बापुन हम आप से जुड़ चुके हैं एक नए शिर्शक को लेकर आज का जो नया सिर्शक है वह गुश्वामी तूलसी दाज जी द्वारा रचीद शिर्शक है जिसका नाम है भरत महिमा प्रस्तु सिक्षक में भरत जी की चरित्र की महिमा का बखान किया गया है यह शिर्शक तूलसी दाज जी द्वारा रचीद है और तूलसी दाज एक ऐसी महतोपूर प्रतिभा थे जो यूगों के बाद एक बार आया करती है तथा ज्यान विज्यान भाव विभाव अनेक तत् प्रतिभा इतनी विराटी कि उस ने भारती संस्कृति की सारी विराटा को आतमसार कर लिया था तूलसी दाज जी के बारे में कहा जाता है कि जब इनका जन्म हुआ था तब ये पांच वर्ज के बालक मालूम होते थे क्योंकि उत जन्म से ही इनके स्मस्त दान्त मौझूत और जनमते ही इनके मुख से राम का सब्द निकला इसलिए इन्हें राम बोला भी कहा जाता है आश्चर चकित होकर इन्हें राक्षत समझ कर माता पिता द्वारा त्याग दिये जाने के कारण इनका पालन पोशन एक दासी ने तथा ज्यान एवं भक्ती की सिच्छा प्रसंत बाबा नर हरिधास ने प्रदान की इनका विवा आगे चलकर रतनावली के साथ हुआ इनके बारे में कहा जाता है कि रतनावली की फटकार से ही इनके मन में वैराग्य उत्पन हुआ और इनकी पतनी एक बार इनकी जो पतनी थे बिना बताए हिमाय के चले जाना पर प्रेम आतूर तुलसी अर्ध रात्री में आदि तुफान का सामना करते हुए अपनी ससुराल जा पोचे पतनी ने इनके लिए इनहें फटकारा फटकार से इनहें वैराग्य हो गया इसके बाद कासी के विद्वान सेश शनातन से तुलसी ने वेद वेदांग का ग्यान प्राप्त किया और अनेक तिर्थों का भ्रमड करते हुए राम की पवित्र चरित्र का गान करने लगे तो आईए इस सर्शक को देखते हैं भरत महिमा गुश्वामित तुलसी दास ने राम चरित्मानत से अवत्रित प्रस्तुत परशंग में भरत की भात्र भाक्ति को उद्गाटित किया है राम को पिता के द्वारा वनवास दिये जाने के बाद भरत उनको वापस बुलाने के लिए पैदल ही वन के ओर चल देते हैं उनका भात्रि प्रेम आदर्श एवं अनुकरनी है तभी तो तुलसी दास ने कहा है भरत संभाई होवे हैं न होंगे भरत की समान न भाई हुआ है और न होगा प्रतम दोही में तुलसी दास जी लिखती है चलत पयादी कहात फल पिता दीन तजी राजू जात मनावन रगुबरही भरत सरिस को आजू भायप भगती भरत आचरनू कहत सुनत दुक दूसन हनू जो किछ कह थोर सकी होई राम बंधू असकाहिनस होई हम सब सानू जभरत ही देखे भईन धन्य जोबती जन लेखे सुनी गुन देखी दसा पचिताही कैकई जननी जोगु सुतनाई को कह दोसहू रानी नाही बिदी सब किन हम ही जो दाहिन कह सब कह हम लोक बेद विधी हीनी लगुती यकुल करतूती मलेनी बसही कुदेश कुगा कुबामा कह यह दर्सु पुन्य पर्णामा अस अनंदु अचिरजु प्रतिगामा जनु मरुभूमी कल्पत रूजामा प्रस्तुत पंक्तियों में भरची राम को मना कर लोटा लाने के लिए सित्र कूट जा रहा है इस दोहे में इनके संबंद में मार्ग में पढ़ने वाले ग्रामों की इस्त्रियों की प्रतिक्रिया का वर्णन किया गया है जो की इस प्रकार है चलत पयादे खात फल पिता दीन तजी राजू एक इस्त्रिय अपनी सक्षियों सी कहती है कि पिता की द्वारा दिये जिस राज्य पर भरत का पुण अधिकार था उसका परित्याग करके चलत पयादे पयादे अर्थात पैदल ही खात फल फलाहार करती हुए पिता दीन तजी राजू पिता की द्वारा दिये गए राज पाट का त्याग करके जात मनावन रगुबर ही सीराम जी को मनाने के लिए भरत जी जा रहे हैं भरत सरिश को आजू, आज भरत की समान कौन है? अर्थात भरत जी की समान राम का अनुरागी, त्यागी और विरागी कौन होगा? भायप भक्ति भरत आचरनू भायप अर्थात भात्रित्व भरत का आचरनू प्रेम भक्ति और भायचारिक आचरन है कहत सुनत दुख दोसन हरनू इसका वरण करनी और सुननी से सभी दुख दूर हो जाते हैं जो कुछ कहब थोर सकी होई भरत जी की बारे में एक सकी कहती है कि हे सकी उनकी संबन्द में तो कुछ भी कहा जाए थोड़ा होगा राम बंधू असका ही न होई सी रामचंद्र जी के भाई ऐसा क्यों न होँ अर्थाद भरत जी स्री रामचंद्र के भाई है तो ऐसे क्यों न होँ हम सब सानुज भरत ही देखे छोटे भाई सानुज अर्था सत्रुधन सहित भरत जी को देखकर भाई दहन्य जोबती जन लेखे हम सब भी आज बड़ भागिनी इस्त्रियों की गिंती में आ गई है को कह दो सहन सुनी गुन देखी दसा पचिता ही इस प्रकार भरत जी की गुन को सुनकर और उनकी दसा देखकर इस्त्रियों पचिताती है कहकर जन लेखे जोग उसुत ना ही और कहती है या पुत्र कहकर जैसी माता के योग्य नहीं है को कह दो सनो रानी है ना ही कोई कहती है इर्मे रानी का भी कोई दोस नहीं है विध्धी सभो किन हम ही जो दाहिन या सब विधाता नहीं किया है जो हमारी अनुकूल है कहां हम लोक बेद विधी हीने कहां तो हम लोक और वेद दोनों की मर्यादा से हीन कुल और कर्तू दोनों से मलेन तुक्छ इस्त्रिया है जो की बसही कुदेश कुगाव कुमामा जो की जंगली प्रांत और बुरे गाव में बस्ती है कुगाव अर्थाद बुरे गाव में बस्ती है कुवामा और इस्त्रियों में भी नीच इस्त्रिया है और कहां कह यह दर्षु पुन्य परिनामा और कहां यह महान पुन्यों के परढाम स्वरूफ इनका दर्षन अस अनंदु अचिरज प्रतिगामा ऐसा ही आनंद और आश्चरे गाउं गाउं में हो रहा है जनु मरू भुमि कलपतरु जामा मानो मरू भूमे में कल्वरिक्च उक आया हो आगे की पंक्तियां में तुलसीदाजी ने कहा है तेही बासर बसी प्रातहीं चली सुमिरे रगुनात राम दरस्की लालसा भर सरीच सबसात यहां भर समय आयुध्धावासियों में राम की दरस्की लालसा सरद्धा और भक्ति का बख़ुत सुंदर या मान्मिक धंक से वर्नन किया गया है तेही बासर बसी प्रातहीं कहते हैं तेही उस बासर मतलब दिन अयुद्या वास्यों के साथ उस दिन वही ठहर कर अगले दिन प्रातर काल ही चले सुमिरे रगुनात सी राम का अस्मरन करके भरत जी आगे बढ़ें राम दरस की लालसा भरत सरिज सबसाद उनके साथ के सभी लोगों में राम की दर्शन की उतकट लास्ता लगी है इसलिए वे सिग्रहे सी राम की समीप पहुँशना चाहते हैं मंगल सगुन हो ही सब काहूं फरक ही सुखद बिलोचन बाहूं भरत ही सहिद समाज उचाओं मिलही रवामूं मिटही दुखदाहूं करत मनूरत जस जिय जाके जाही सनेह सुरा सब जाके सिथल अंग पग मगडग डोलही विहवल वचन पेम बस बोलही राम सखाते ही समे दिखावा सैल सिरो मनि सहज सुहावा जासु समीप सरित पैतियत तीरा सिय समेत बसही दो बेरा देखी करही सब डंड प्रनामा कही जय जान की जीवन रामा प्रेम मगन अस राज समाजू जनु फिर अवद चले रगु राजू मंगल सगुन हो ही सब का हूँ सी राम की दर्सन की सुकता मन में उठते ही सब लोगों को मंगल सगुन होने लगे फरकही सुखद बिलोचन बाहू दाए नेत्रो भुजाएं पुर्सों की तथा बाए नेत्रो भुजाएं इस्त्रियों की फड़कनी लगी भरत ही सहित समाज उच्छाओं अर्थाज चो उनके प्रिय राम की सिग्र ही दर्शन होने की उन्हें मंगल संकेत मिलने लगे संपूर भरत ही सहित समाज उच्छाओं संपूर समाज में भरत सही अपुर उच्छा है क्योंकि उन सब की दुख और कष्ट राम से मिलकर दूर हो जाएंगे जैसी भावना जिसकी मन में है वो वैसी ही कामना कर रहा है जाही सनी सुरा सब जाके वे सब सी राम की प्रेम की मदिरा का जखकर पान करके मत्वाले होकर चल रहे हैं सिथिल अंग पग मग डगी डो लहीं अत्यदिक उत्सा की कारण सभी की अंग सिथिल पढ़ गए हैं और मार्ग पर उनके पैर उधर उधर पढ़ रहे हैं विहवल वचन पेम बस बोल रहीं वे सब राम की प्रेम में विहवल होकर केवल प्रेम पूर वचन ही बोल रहे हैं राम सखा तेही समय दिखावा उसी समय राम की मित्र निसाद राज उन्हें परवतों में सर्वुत्तम सैल सिरोमनी सहज सुहावा स्वभाविक रूप से अत्यंत मनुरम उस कादम गिरी परवत को दिखाते हैं जासु समीप सरित पैतीरा जिसके पास परश्विनी नदी के टट पर सीता जी सिय समेत बसहीं दो विराज सीता जी समेत दो विर भाई स्री राम और लच्मन निवास करते हैं प्रेम मगन असराज समाजों उस परवत को देखकर समने जानकी जीवन राम की जय हो के नाद के साथ उसे दर्णवट प्रणाम किया देखी करही सब डंड प्रणामा कही जय जान की जीवन रामा सभी ने डंडवट प्रणाम किया उस परवत को देखकर जानकी जीवन राम की जय हो कहकर प्रेम मगन अस राज समाजों बस सब राज समाज राम के प्रेम में ऐसा मगन है जनू फिर अवद चले रगु राजों मानो राम जी अयुध्या लोट चले हो आगे की पंक्तियों में कहा गया भरत प्रेमों तेही समेजस्तर कही सकई न सेशू कवी ही अगम जीमे ब्रह्मशुक अहमम मली न जनेशू यहां तुलसीदास ने भरत के प्रेम के समुख अपनी कवी प्रतिभा को तुछ बता कर अपनी विनय सीलता का पर्चर दिया है सीता जी रात्री की अंतिम प्रहर में दूस्वपन देखती हैं जिसको वह स्री राम को सुनाती हैं राम उस्वपन को सुनकर चिन्ति थोड़ते हैं उने का इन पंक्तियों में वर्ण करती हुए तुलसीदास जी कहते हैं भरत प्रेमु तेही समय जस्तस कही सकय नसेशू कभई अगम जीमी ब्रहमशुक अहमम मलीन जनेशू सकल सनी है सितल रगुबर के गई को सु दोई दिन कर ढढ़के जलू थलू देखी बसे निसिबीते किन गवन रगुनात पिरीते उहां रामु रजनी अवसेशा जागी सिय सपन अस देखा सहित समाज भरत जनु आए नात वियोग ताप तन ताए सकल मलीन मन दिन दुखारी देखी सासू आन अनुहारी सुनी सिय सपन भरी जल लोचन भय सोच बच सोच भिमोचन लखन सपन यह निकना हुई कटिन कुचा सुना ही कोई अ कही बंदू समेत नहाने पुजी पुरार इसाधू सनमाने आए इसकी व्याक्या देखते हैं जो की इस प्रकार है संद तुलसीदास जी कहते हैं कि भरत प्रेमु तेही समेजस भरत जी की मन में उस समेज ऐसा प्रेम था तस कई सकई नसेशू उसका वर्णन हजार मुखवाले शेशनाग भी नहीं कर सकते कब ही अगम जीमी ब्रहमसुक अहमम मलीन जनेशू तुलसीदास जी कहते हैं फिर मुझ कभी के लिए वह विसे वैसे ही अगम और दुस्प्राय है जैसे अहंकार और मोहमाया से मलीन वैक्ति के लिए ब्रह्मानद कहने का तात पर यह है कि जिस प्रकार अहंकारी और मोहमाया में फशा वैक्ति परम ब्रह्म से साक्षातकार नहीं कर सकता उसी प्रकार मैं भी भरत जी के उस संपूर्ण प्रेम का वर्णन नहीं कर सकता आगे की पंक्तियों में तुरसी दाज जी ने लिखा सकल सनी सिथिल रगुबर के सी राम की अत्यदिक इसनी सिथिल गए कोस दूई दिन कर ढरके भरत जी सुर्य के ढलने तक केवल दो कोस की दूरी ही तै कर सके जलू थलू देखी बसे निसी बीते उन्होंने जल और अस्तल की समुचित उपलब्दता देखकर रात बिताई किन्ह गवन रगुनात पिरीते और फिर स्री राम से मिलने के लिए प्रस्थान कर दिया इधर उहां राम उरजनी और सेशा इधर राम जी रात्री की सेश रहते ही जाग गए जाग ये सिय सपन अस देखा सीता जी ने तभी एक ऐसा दूस्वपन देखा की उनकी आँखे घबरा कर खुल गई भरत जनो आई नाथ वियोग ताप तन ताई उनका सरीर वो कहती है की उस सवपन को वे सिराम को सुनाने लगी कि मैं सवपन में मैंने देखा की मानो भरत जी यहां पर समा सहीत अर्थात अयुद्धा वासियों की सहीत आई हुए है नाथ वियोग ताप तन ताई शकल मलीन मन दिन दुखारी उनके साथ आई सभी लोगों के मुख मलीन है और दीन हिंद से उन सब के मन अत्यन्त दुखी है देखी सासू आन अनुहारी उनके साथ आई सासू को भी मैंने दूसरे ही रूप यानि विद्वा रूप में देखा है सुनी सिय सपन भरे जल लोचन सी राम की आखों में सीता जी के इस सवपन को सुनकर आसू आ गए भै सोच बस सोच भी मोचन समपून लोगों की चिंताओं को दूर करने वाले वे सी राम स्वयम चिंता ग्रस्थ हो गए लखन सपन यह निकना होई वो अपने भाई लच्चमर से कहते हैं कि लच्चमर या कोई बुरा सपन है या सपना अच्छा नहीं है कठी न कुछास सुनाई ही कोई जरूर ही अत्यदिक कष्टकारी असुब समाचा सुनने को मिलने वाला है अस कहीं बंदु समेत नहाने यह कह कर स्री राम ने भाई लच्चमर सहित असनान करके पूजी पुरारी साधु सनमाने सीव की पूजा करने के उपरान साधु संतु की वंदना करके उनका सम्मान किया तुलसी दास का यह कथन महाकवी काली दास के उस कथन से प्रेदित लगता है जिसमें उन्होंने सुर्य वंसी राजाओं के वंस्वर्णन के लिए स्वयम को अल्पु बुद्धी बताया है तुलसी दा जी ने जब यह कहा कि मैं उस समय का जो उनके मन में राम जी के लिए प्रेम है भरत जी के मन में उसका मैं वणन नहीं कर सकता एक बार काली दास जी ने भी यह लिखा था कि कव सुर्य प्रभवु वंस कव चाल प्रविश्यामती ती तिर्चहूत उस्तरम मोहांडो नासमे सागरम